Guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. Alok Industry stock को लेकर बहुत बड़ी खबर यहाँ पर आ चुकी है, जिसके चलते आलोक इंडस्ट्री स्टॉक को लेकर आपका पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पर कुछ हद तक चेंजेस होते हुए हमें देखने को मिलेगा। आलोक इंडस्ट्री ये दो पैमाने पर हमें देखने को मिलता है, जैसे कि आलोक इंडस्ट्री स्टॉक के अंदर अंबानी जी की जो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, इनका जो स्टेक है उसके रिलेटेड ये काफ़ी चर्चे में स्टॉक हमें देखने को मिलता है। और नंबर दो के पॉइंट ऑफ व्यू की बात की जाए तो फंडामेंटली कहीं ना कहीं ये स्टॉक हमें वीक देखने को मिलता है, क्योंकि इसके बहुत से ऐसे रीजंस है और कंपनी के ऊपर डेब्ट भी हमें देखने को मिलता है, जिसके चलते आलोक इंडस्ट्री ये स्टॉक ज़्यादातर हमर, हमें लोअर रेंज पर ट्रेड करते हुए देखने को मिलता है। इसी के चलते ये दो भी यहाँ पर रीजंस ऐसे हो सकते हैं जहाँ पर आलोक इंडस्ट्री स्टॉक को लोग यहाँ पर प्रेफर करते हुए हमें देखने मिलते हैं। तो चलिए अब इस बारे में यहाँ पर क्या अपडेट आ रही है इसके बारे में जान लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं Alok Industry is doing the right things to multiply its share price, यानी कि अपने शेयर की प्राइस बढ़ाने के चलते स्टॉक यहाँ पर ऐसे वर्क करते हुए देखने को मिल रहा है, जिसके चलते शेयर का प्राइस भी हाई होगा और साथ ही साथ इन्वेस्टर्स को रिटर्न भी काफ़ी हद तक अच्छा हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। आइए इस बारे में डिटेल बात कर लेते हैं। If you want to find a potential multi bagger, often there are underlying trends that can provide clues. आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर ये एक मल्टी बैगर स्टॉक साबित हो सकता है। यहाँ पर एक रीज़न ये भी देखने को मिलता है क्योंकि टेक्सटाइल से जुड़े हुए बहुत से बिजनेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, जिसके चलते टेक्सटाइल से रिलेटेड यहाँ पर काफ़ी कंपटीशन हमें देखने को मिलता है और इसी के चलते यहाँ पर आलोक इंडस्ट्री स्टॉक के अंदर कोई अपवर्ड मोमेंटम या फिर यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हमें देखने के चांसेस हमें कम देखने को मिलते हैं। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कॉम्पिटिशन ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। सो, अगर आप नेक्स्ट लेवल पर देखेंगे कि ये एक मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकता है, potentially multibagger stock, and often there are the underlying trends that can provide clues and the identically अगर आइडियली देखा जाए तो business will be the sure two trends. यहाँ पर टू ट्रेंड्स हमें देखने मिल रहे हैं। एक तो हमें ट्रेंड देखने को मिल रहा है जो कि इसके रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के चलते हैं, और सेकंड देखने को मिल रहा है जो कि increasing amount of capital employed देखने को मिल रही है। यानी कि ये दो भी चांसेस यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये दो भी पॉइंट यहाँ पर जो देखने को मिल रहा है ये फंडामेंटली किसी भी स्टॉक को स्ट्रांग बना सकते हैं और यही दो पॉइंट स्टॉक के अंदर स्ट्रांग होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। This shows us that is compounding machines and able to continually reinvest its earning back into the business and they generate higher returns. And the speaking of which, we notice that the sum of great changes in the Alok industry return on capital, and so let's have look. तो यहाँ पर ये जो दो पॉइंट हम ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करते हैं फंडामेंटली स्टॉक के अंदर, हम आर ओ ई और आर ओ सी, वो तीनों भी यहाँ पर, ये दोनों भी स्टॉक यहाँ पर काफ़ी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग बनाते हुए देखने मिल रहा है। लगातार स्टॉक के अंदर इसमें इंप्रूवमेंट होते हुए देखने मिल रहे हैं, जिसके चलते यहाँ पर आलोक इंडस्ट्री के अंदर चेंजेस होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। जो इसका हमें पॉइंट ऑफ व्यू था जो कहीं ना कहीं नेगेटिव था हमें सबके माइंड में, वो अब यहाँ पर दूर होते हुए हमें देखने को मिलेगा।
आप यहाँ पर देख सकते हैं therefore the Alok Industry has the R O C four point eight percent. अगर आप इसके पहले का आर ओ सी देखेंगे तो वो हमें नेगेटिव देखने को मिला था, समथिंग थर्टी या थर्टी फोर के बीच का हमें आर ओ सी देखने को मिला था जो कि नेगेटिव था, और वो अब हमें फोर पॉइंट एट परसेंटेज का देखने को मिल रहा है। माने यानी कि आलोक इंडस्ट्री स्टॉक के अंदर एक काफ़ी अच्छी पॉजिटिव बातें यहाँ पर निकल कर आ रही है। In absolute terms that's lower rate and the lower return and it's also under performance for the luxury industry average यहाँ पर थर्टीन परसेंटेज तक का हमें देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट थ्री इयर्स अगो देखेंगे तो वो जीरो का था, यानी कि कुछ भी आर ओ सी नहीं था, और अब वो हमें फोर पॉइंट एट परसेंटेज के करीब करीब का देखने मिल रहा है। एक वार्निंग साइन भी यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है जो कि स्पॉटेड देखने को मिल रहा है। Might find interesting that while the Alok Industry isn't earning highest return, check out of the यहाँ पर अलग अलग आपको यहाँ पर ग्राफ देखने मिल जाएगी, लेकिन आप यहाँ पर जो पॉइंट है वो आप यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा, जो कि list of the companies that earning higher returns on the equity with a solid balance sheet, यानी कि रिटर्न यहाँ पर कंपनी जनरेट कर रही है, आर ओ ई और आर ओ सी के अंदर डेवलपमेंट हो रही है, बढ़ रहा है, लेकिन एक बात यहाँ पर देखने को मिल रही है जो कि यहाँ पर सॉलिड बैलेंस शीट देखने को मिल रही है स्टॉक की, जिसमें हम बैलेंस शीट में देख सकते हैं कंपनी के रिजर्व, कैपिटल, शेयर, साथ ही साथ हम उसके बारे में असेट्स, लायबिलिटीज़ के ऊपर फोकस करते हैं, तो वो हमें सॉलिड यहाँ पर देखने मिल रहा है। और इसी के चलते आलोक इंडस्ट्री स्टॉक का अगर आप मोमेंटम देखेंगे तो ट्वेंटी टू पर, ट्वेंटी टू पर स्टॉक ट्रेड करते हुए हमें देखने मिल रहा है। जहाँ तक कि स्टॉक की क्लोजिंग की बात की जाए तो स्टॉक की क्लोजिंग यहाँ पर मॉडरेट है, यहाँ पर ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। और साथ ही साथ स्टॉक के यहाँ पर जैसे इसके टारगेट प्राइस थे, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था कि ट्वेंटी से नीचे या नाइन्टी से नीचे स्टॉक जाते हुए आपको देखने को नहीं मिलेगा, और यहाँ से स्टॉक एक ब्रेकआउट दिखा सकता है, लेकिन वैसे चांसेस भी हमें कम बनते हुए देखने को मिले। अब एक बार फंडामेंटली स्टॉक आपके सामने रखना चाहूँगी, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं पहले आर ओ सी स्टॉक यहाँ पर नेगेटिव था, आर ओ ई यहाँ पर जीरो देखने को मिल रहा था, प्रॉफिट ग्रोथ और सेल प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पर नेगेटिव और सेल्स ग्रोथ यहाँ पर कुछ eighteen point nine five percentage की देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर कंपनी के जो कर्जे के ऊपर की मैंने बात की थी वो आप देख सकते हैं, डेप्ट कंपनी का twenty two thousand eight hundred forty seven crore rupees के करीब करीब का हमें देखने मिलता है। और जितनी स्टॉक का यहाँ पर कैपिटल है उससे कई गुना ज़्यादा यहाँ पर कंपनी के कर्जा है, इसके चलते स्टॉक के अंदर कोई भी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम नहीं बन रहा है, क्योंकि आधा से ज़्यादा यहाँ पर उसका कर्ज के वजह से यहाँ पर स्टॉक लॉस में देखने मिल रहा है। लेकिन अगर ये कर्ज को यहाँ पर अगर ये आलोक इंडस्ट्री अपने ये जो डेप्ट है इसको अगर अच्छी तरीके से यूज़ कर कर और अपने डेवलपमेंट में लगाएगा और जिससे अच्छा खासा रिटर्न जनरेट होता है, तो यहाँ पर आलोक इंडस्ट्री ये स्टॉक एक मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकता है। So thank you so much.